नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो भारत के lca tejas के लिए एक बहुत ही बेहतरीन खबर सामने आ रही है। इसके अंदर जो यूज होने वाले इंजन्स हैं वो भी अब आने वाले टाइम में made in India engines होने वाले हैं। और ये रिसेंटली क्या हुआ था कि भारत के जो हमारे विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर, ये फ्रांस के दौरे पर गए थे और वहां पर जाकर के इन्होंने फ्रेंच गवर्नमेंट के साथ कई सारी जो इंपॉर्टेंट बातें करी, उसमें इन्होंने सबसे इंपॉर्टेंट जो बात करी that was regarding the aircraft engines, यानी कि किस तरीके से उनको भारत में बनाया जा सकता है। एंड नंबर टू, इन्होंने यहां पे बात करी न्यूक्लियर सबमरीन्स के साथ में पार्टनरशिप के बारे में कि किस तरीके से फ्रांस और इंडिया जो है वो पार्टनरशिप में आकर के न्यूक्लियर सबमरीन्स को बना सकते हैं। सो बात करेंगे दोनों डेवलपमेंट्स के बारे में, किस तरीके से जो tejas के इंजन्स हैं वो आगे जाके भारत में बनाए जाएंगे एंड ऑल्सो न्यूक्लियर सबमरीन्स के एरिया के बारे में। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग जुड़ सकते हैं इस पर्टिकुलर हैंडल के माध्यम से on the Unacademy app as well. All right, so it's a well known fact कि फ्रांस और इंडिया असल में काफी इंपॉर्टेंट डिफेंस पार्टनर्स माने जाते हैं। इनफैक्ट इंडिया के द्वारा रिसेंटली जो फ्रांस से 36 रफाल फाइटर जेट्स को ऑर्डर किया था और ये भी कुछ रिपोर्ट सामने आई हैं कि इंडिया शायद आगे जाकर के फ्रांस से और फाइटर जेट्स को भी ऑर्डर कर सकता है। और अब क्या हुआ है कि हमारे डॉक्टर एस जयशंकर, इन्होंने फ्रेंच गवर्नमेंट के साथ जाकर के बातचीत करी है और उनकी जो एक बहुत ही जानी मानी कंपनी है साफरान के नाम से, उनके साथ बातचीत करी है कि वो भारत में आए और 100 किलो न्यूटन का जो साफरान एयरक्राफ्ट इंजन है उसको भारत के ही अंदर आकर के मैन्युफैक्चर करें as part of the Atmanirbhar Bharat programme. इन्होंने इनफैक्ट साथ में यह भी कहा है कि मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ वो ये भी अपेक्षा करते हैं कि ये वाली कंपनी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी भी भारत को कर देगी। आप यहां पे देख सकते हैं साफरान की जो कंपनी है ये एक फ्रांस की कंपनी है और ये वाली कंपनी डिफेंस और एरोस्पेस के क्षेत्र में काम करती आई है। और वेरी इंटरेस्टिंगली साफरान के द्वारा यहां पे काफी अच्छा ऑफर इनको दिया भी गया है। साफरान बाय the way आपको बता दूं, ये एक ऐसी कंपनी है जो कि रफाल के फाइटर जेट्स के लिए इंजन्स को बनाती आई है फ्रांस में, और इन्होंने they have offered to co develop the Kaveri engine for the Indian light combat aircraft programme, जो कि करंटली जीई के इंजन्स के ऊपर काम करता है। जीई की जो इंजन्स हैं ये असल में इंडिया यूएसए से लेता है, लेकिन उन्होंने कहा है कि हम लोग आपके कावेरी इंजन के ऊपर आ, साथ में कोलैबोरेट करके काम करने को तैयार हैं, जिसके माध्यम से आपका जो tejas का इंजन है वो भी अब इंडिया के ही अंदर बनाया जाएगा। और ये होना काफी पॉसिबल भी है because पिछले साल की ही बात है, आज से एग्जैक्टली एक साल पहले इसी फर्म ने, साफरान की फर्म ने एच ए एल जो कि भारत का एरोनॉटिक्स, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की कंपनी है, इनके साथ इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट एमओयू साइन किया था, announcing their intention to collaborate on bringing the niche engine technology to India. So ये वाली डेवलपमेंट आज से एक साल पहले हुई थी और अब जो डेवलपमेंट हुई है it clearly shows कि जी हां, आगे जाकर के कुछ टाइम में हमें tejas के लिए made in India engines मिलने वाले हैं।
दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे डॉक्टर एस जयशंकर के द्वारा उठाया गया वो ये था कि क्या आगे जाकर के फ्रांस इंडिया को न्यूक्लियर सबमरीन्स ऑफर करने वाला है या फिर नहीं। सो इसमें आपको बता दूं कि आज से लगभग दो महीने पहले की बात है, दिसंबर 17 की, जब फ्रांस की जो डिफेंस मिनिस्टर हैं जिनका नाम है फ्लोरेंस पार्ली, ये दिल्ली के दौरे पर आई थी और इन्होंने कहा था कि उस टाइम पर भी France had offered its Barracuda nuclear attack submarine to India. आप यहां पे देख पा रहे होंगे France set to offer the Barracuda nuclear submarines to India. उस टाइम पर इन्होंने कहा था कि हम लोग आपको ये वाली सबमरीन देने को तैयार हैं, ये न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है और ये भी एक बहुत important submersible ship nuclear submarine मानी जाती है। और इसके अंदर आपको बता दूं कि हजार किलोमीटर की रेंज वाली स्कैल्प नेवल क्रूज मिसाइल्स को भी इंटीग्रेट किया गया है और ये बहुत टाइम तक पानी के अंदर भी रह सकती हैं। सो ये वाली मिसाइल थी जो कि ये वाली आ, मिसाइल्स के साथ जो सबमरीन थी इनको इंडिया को ऑफर किया गया था। हालांकि इंडिया ने उस चीज को लेकर कुछ मेजर डेवलपमेंट यहाँ पे या कुछ मेजर हाँ नहीं भरी थी, लेकिन ये एक अच्छी डेवलपमेंट इसलिए है बिकॉज फ्रांस के साथ हम लोग ऑलरेडी पहले भी कई सारी सबमरीन्स को बनाते आए हैं। आपको मालूम होगा कि हमारा जो कई सारी सबमरीन्स आज की डेट में माजगांव डॉक शिप बिल्डर्स मुंबई में बन रही हैं, वो असल में फ्रांस का ही एक कंपनी है जिनका नाम है Naval Group. As you can see over here, Naval Group ये एक फ्रांस बेस्ड कंपनी है और ये डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर कंपनी है। ये यहाँ पे इंडिया के लिए छह स्कॉर्पियन क्लास की डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन्स को बना रही हैं एट एमडीएल मुंबई। सो अगर हमारा जो कोलैबोरेशन है ये फ्रांस के साथ ही आगे जाकर के बढ़ता है तो इससे और बेहतर कुछ भी नहीं हो सकता है। लेकिन अगेन आपको बता दूं क्लियरली कि अभी तक इंडिया ने इस चीज को लेकर कोई अपना एक्नॉलेजमेंट या कोई अपनी हाँ नहीं भरी है। देखते हैं क्या होता है। बट ऑल इन ऑल जो यहाँ पे डेवलपमेंट tejas के इंजन को लेकर हुई है ये काफी बड़ी डेवलपमेंट है बिकॉज फ्रांस जल्दी जल्दी अपनी टेक्नोलॉजी किसी के साथ शेयर नहीं करता। France has indicated that it will be the sole country to get such advance technology, ensuring that New Delhi would achieve complete sovereignty in the field of aero engine technology. So ये एक बहुत ही बड़ा मैं कहूँगा विकास है tejas के के लिए, और अगर ऐसा वाकई में हो जाता है तो हम लोग और ज़्यादा हमारे आत्मनिर्भरता के लक्ष्य की तरफ बढ़ सकते हैं। आप क्या सोचते हैं इस डेवलपमेंट के बारे में और आपको क्या लगता है कि क्या हमें फ्रांस से न्यूक्लियर सबमरीन्स को लेना चाहिए, क्या हमें हमारी डिपेंडेंस Russia के ऊपर कम करनी चाहिए नहीं? प्लीज हमें बताइए कमेंट सेक्शन के अंदर। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि हमारी स्पेशल क्लास में एनरोल कीजिए जो कि चल रही है क्लास इलेवन ज्योग्राफी एनसीईआरटी को लेकर। इसके लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको अवेलेबल करवा दी जाएंगे। इसके अलावा Unacademy आपके लिए कई सारे ऑफर्स लेकर आया है जिसमें कि आप लोग ANIUPSC कोड इस्तेमाल करते हुए पांच हजार रुपीज का डिस्काउंट और टेन थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट अपनी प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के ऊपर ले सकते हैं। इसमें आपको ANIUPSC के साथ ये वाले एडिशनल बेनिफिट्स भी अवेलेबल करवाए जाएंगे, मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और ट्वेंटी बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ये वाली टेस्ट सीरीज में भी आप लोग जाके एनरोल कर सकते हैं यूजिंग द कोड ANIUPSC। ये वाले पर्टिकुलर बैचेस आपके लिए उपलब्ध करवाए जाएंगे अगर आप लोग एनरोल करते हैं ऑन दी Unacademy प्लेटफॉर्म। और इसके साथ ही में मेरे द्वारा भी आपको ये वाले बैचेस अवेलेबल करवाए जाएंगे। आने वाले रविवार के दिन आपको हिस्सा लेना है in the ultra combat using the code ANIUPSC। इसी के साथ आपसे लेता हूं विदा। Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.